जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीतू। आज स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with shikhar पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्न। तो पहला क्वेश्चन है आज का यहाँ पर, उत्तराखंड में सबसे लंबा हिमनद है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर जो होगा, ऑप्शन दिए हैं पिंडारी हिमनद, चौराबाड़ी हिमनद, यमुनोत्री या फिर गंगोत्री। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगोत्री हिमनद। ये राज्य का सबसे बड़ा हिमनद है, जिसकी लंबाई दोस्तों है 30 किलोमीटर और चौड़ाई 2 किलोमीटर। और ये उत्तरकाशी में है। और भी उत्तरकाशी में ग्लेशियर है जिनमें से आपको याद रखना है। पहला तो गंगोत्री हो जाएगा, कीर्ति ग्लेशियर ये भी आपके गंगोत्री से ही कुछ ही दूर पर है। और इसी के अलावा डोरियानी हिमनद ये भी आपके उत्तरकाशी में है। सियार ग्लेशियर, चांगथांग ग्लेशियर दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, चांगथांग ग्लेशियर, मेहंदी ग्लेशियर आप याद रखिएगा ये भी आपके उत्तरकाशी में है। जोधार ग्लेशियर ये भी आपके उत्तरकाशी में है। इसी के अलावा जो आपका पिंडारी हिमनद है ये तीन जनपदों में फैला है। पहला तो हो जाएगा बागेश्वर, बागेश्वर हो जाएगा, दूसरा आपका पिथौरागढ़, तीसरा आपका चमोली। तो तीन जनपदों में फैला है पिंडारी ग्लेशियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 108 आपातकालीन चिकित्सा सेवा किसके नाम पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Pandit Deendayal Upadhyay. और 108 आपातकालीन चिकित्सा सेवा ये कब शुरू हुई थी? तो ये हुई थी 15 मई 2008। डेट सहित आपको याद रखना है 15 मई 2008। और ये किस मुख्यमंत्री के समय यह योजना शुरू हुई थी? तो भुवन चंद्र खंडूरी के समय। और इसी के अलावा 108 एम्बुलेंस की सहायक सेवा के तहत डोली सेवा, डोली सेवा कब प्रारंभ हुई? तो साथ साथ इसे भी याद कर लीजिए, डोली सेवा कब प्रारंभ हुई थी? तो 2012 में, 2012 में हुई थी। और डेट आपको याद रखनी है 17 अप्रैल, 17 अप्रैल 2012 को डोली सेवा का प्रारंभ किया गया। और 108 आपातकालीन सेवा योजना ये आपकी 15 मई 2008 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईश्वर पूजा की जागर पद्धति प्रमुखतः होती है, ये होती है आपके उत्तराखंड में, बहुत महत्वपूर्ण है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य का प्रथम मुख्यमंत्री कौन था? बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Nityanand Swami. और अगर निर्वाचित की बात करें, प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री, तो वो थे आपके नारायण दत्त तिवारी। नारायण दत्त तिवारी ये आपके निर्वाचित हो जाएंगे प्रथम। और वैसे आपके नित्यानंद स्वामी, जिनका कार्यकाल था 2000 से 2001 तक। तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशेष रूप से किस देवता से कठारमल मंदिर संबंधित है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य देवता। सूर्य देवता से संबंधित है कटारमल सूर्य मंदिर। तो ये आपके है अल्मोड़ा जनपद में, इसे भी आप जरूर से याद रखिएगा। अल्मोड़ा जनपद में है कटारमल सूर्य मंदिर। और जो ये कटारमल सूर्य मंदिर है दोस्तों, इसे ही बूटधारी सूर्य मंदिर भी कहा जाता है। बूटधारी, बूटधारी सूर्य मंदिर कहाँ है? तो अल्मोड़ा में ही है। कटारमल सूर्य मंदिर को ही बूटधारी सूर्य मंदिर कहा जाता है। और कटारमल मंदिर में बड़ादित्य सूर्य की प्रतिमा बूट पहने हुए दिखती है, इसीलिए दोस्तों बूटधारी सूर्य मंदिर कहा गया है। और राजा कटारमल ने इसका निर्माण करवाया था, तो इसे भी आप जरूर से याद रखिएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य किस जनपद में अवस्थित है? अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य ये आपके किस जनपद में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पिथौरागढ़ में है। पिथौरागढ़ में है अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य। और पिथौरागढ़ के संबंध में आपको याद रखना है दोस्तों, पिथौरागढ़ 24 फरवरी 1960 को अल्मोड़ा से अलग होकर बनाया गया था पिथौरागढ़। और तहसील यहाँ है बारह, बारह तहसील है, 1790 वर्ग किलोमीटर है पिथौरागढ़ का क्षेत्रफल। और छोटा कश्मीर किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है पिथौरागढ़ को। और पिथौरागढ़ की सीमाएं चार जनपदों से लगती हैं, इसे भी आप जरूर से याद रखिएगा। पहला आपका चमोली हो जाएगा, बागेश्वर, अल्मोड़ा और चंपावत। तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड में देश की आबादी का कितना प्रतिशत निवास करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में प्रथम राज्यपाल थे। प्रथम राज्यपाल तो ये थे आपके Surjit Singh Barnala. Option number B बिल्कुल सही हो जाएगा। और इनका कार्यकाल रहा था दो हज़ार नौ नवंबर 2000 से 8 जनवरी 2003 तक, 2003 तक इनका कार्यकाल रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा में विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान के संस्थापक कौन थे? अल्मोड़ा में विवेकानंद कृषि अनुसंधान संस्थान के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बोसी सेन। बोसी सेन 1924 में इसकी स्थापना हुई थी विवेकानंद कृषि अनुसंधान की, तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। और दोस्तों इसी के अलावा अल्मोड़ा में है गोविंद बल्लभ पंत राजकीय संग्रहालय, जिसकी स्थापना हुई थी 1979, ये भी आपके अल्मोड़ा में ही है। इसी के अलावा रक्षा कृषि शोध संस्थान, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, रक्षा कृषि शोध संस्थान ये आपके अल्मोड़ा के कटारमल में स्थित है। और आपके जो लोक कला संस्थान है, लोक कला संस्थान की स्थापना भी अल्मोड़ा में की गई है। तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अदिति भट्ट का संबंध है, अदिति भट्ट का संबंध है कुश्ती, बैडमिंटन, फुटबॉल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बैडमिंटन। और बैडमिंटन क्वीन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो जल्दी से इसका आंसर बताइए, वो हो जाएंगे आपकी मधुमिता बिष्ट। मधुमिता बिष्ट बैडमिंटन से संबंधित है, बैडमिंटन क्वीन कहा जा, कहा जाता है। और अदिति भट्ट का संबंध भी बैडमिंटन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धर्मगंगा बालगंगा किसकी सहायक नदियां हैं? धर्मगंगा व बालगंगा किसकी सहायक नदियां हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भिलंगना। भिलंगना की सहायक नदियां हैं धर्मगंगा और बालगंगा। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न था ये। और इसके अलावा भिलंगना दोस्तों ये किसकी सहायक नदी है? तो भिलंगना सहायक नदी है भागीरथी की। ये मिलती है आपके गणेश प्रयाग में, गणेश प्रयाग में मिलती है भागीरथी से भिलंगना। और भिलंगना नदी का उद्गम होता है खतलिंग ग्लेशियर से, इसे आप जरूर से याद रखिएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पर्यटन क्षेत्र खिरसू निम्न में से किस जनपद में स्थित है? खिरसू तो ये हो जाएगा आपका पौड़ी में, पौड़ी में है आपका खिरसू नामक पर्यटन स्थल। और इसी के अलावा पौड़ी से आप याद रखिएगा, तो पौड़ी से आप याद रखिएगा सबसे पहले तो इसका गठन हुआ था 1840 में। और सिंभ शुंभ निशुंभ पर्वत ये आपके पौड़ी में ही है, इसे आप जरूर से याद रखिएगा। इसी के अलावा पौड़ी में कई मंदिर आपको देखने को मिलेंगे, इनसे भी क्वेश्चन बनते हैं। ज्वालापा देवी मंदिर ये आपके पौड़ी में ही है, धारी देवी मंदिर, कमलेश्वर मंदिर ये भी आपके पौड़ी में ही है। और एशिया का दूसरा सबसे ऊंचाई पर स्थित रांसी स्टेडियम, रांसी स्टेडियम ये भी आपके पौड़ी में ही है। और जो खिरसू है आपका, ये प्रदूषण मुक्त शांत पर्यटन स्थल है। और कोटद्वार जिसे गढ़वाल का प्रवेश द्वार कहा जाता है, ये भी आपके पौड़ी में ही है, जो खोह नदी के तट पर है। और गढ़वाल का ग्रास्टीनगंज भी कोटद्वार को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में ब्रह्म कमल पाए जाते हैं। ब्रह्म कमल पाए जाते हैं दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चट्टानों पर। चट्टानों पर पाए जाते हैं ब्रह्म कमल। और ब्रह्म कमल का वैज्ञानिक नाम आपको याद रखना है, ब्रह्म कमल का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा सोसुरिया अबवेलेटा। सोसुरिया अबवेलेटा इसका वैज्ञानिक नाम है। और स्थानीय नाम हो जाएगा कौल पद्म। कौल पद्म किसका स्थानीय नाम है? तो ब्रह्म कमल का।
और नेपाल में ब्रह्म कमल को कहा जाता है टोप गोला। टोप गोला ये आपके नेपाल में कहा जाता है ब्रह्म कमल को। और महाभारत के वन पर्व में दोस्तों ब्रह्म कमल को कहा गया है सौगंधित पुष्प। सौगंधित पुष्प कहा गया है ब्रह्म कमल को। और ब्रह्म कमल को ही दोस्तों हिमालयी पुष्पों का सम्राट कहा जाता है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, हिमालयी पुष्पों का सम्राट किसके, किसे कहा जाता है हिमालयी पुष्पों का सम्राट? तो कहा जाता है ब्रह्म कमल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माड़ा दर्रा स्थित है। माड़ा दर्रा स्थित है तो ये हो जाएगा आपका उत्तराखंड में। उत्तराखंड में है माड़ा और चमोली में है, इसे आप जरूर से याद रखिएगा। और चमोली में कौन कौन से जनपद दर्रे हो जाएंगे आपके, चमोली जनपद में कौन कौन से दर्रे हैं प्रमुखतः आपको याद रखना है, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले तो हो जाएगा आपका कालिंदी दर्रा, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कालिंदी दर्रा। तो ये है आपके चमोली और उत्तरकाशी के बीच। इसी के अलावा बाराहोती, बाराहोती, मार्चियोग, टोपी धुंगा दर्रा, ये आपके चमोली और पिथौरागढ़ के बीच है। और भी है चमोली में नीति, किंगरी मिंगरी, डुंगरीला, सलसला दर्रा, ये आपके चमोली जनपद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जनपद में सिखों का पवित्र स्थान मीठा साहिब स्थित है? तो बिल्कुल आसान प्रश्न है, इसका राइट आंसर हो जाएगा चंपावत में है मीठा साहिब, तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। और यहीं पर दोस्तों गुरु नानक ने तपस्या की थी। मीठा रीठा साहिब दोस्तों ये किन नदियों के संगम पर है? तो लधिया, लधिया व राटिया, राटिया नदी के संगम पर स्थित है मीठा रीठा साहिब। और जो मीठा रीठा साहिब गुरुद्वारे का निर्माण हुआ था वो कब हुआ था? तो 1960 आपको याद रखना है। इसी के अलावा यहाँ गुरुद्वारे के प्रांगण में जो मीठा रीठा है उसका वृक्ष है, इसे आप जरूर से याद रखिएगा। और गुरुद्वारे का निर्माण हुआ था 1960 और लधिया और राटिया नदी के संगम पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान जहाँ स्थित है वह स्थान है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरकाशी में, option number B. Next question, same Mukhem प्रसिद्ध है, तो ये नागराजा का प्रसिद्ध मंदिर है, तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। सेम मुखेम नागराजा का मंदिर है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राज्य में लगान बंदी कब प्रारंभ हुई? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। राज्य में लगान बंदी कब प्रारंभ हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1933, option number A. Next question है, उत्तराखंड राज्य के निम्न में से किस जनपद में कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का सर्वाधिक भूभाग वनाच्छादित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Uttarkashi, option number A. Next question है, किस विद्रोह को कुमाऊं का बारदोली के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा सल्ट विद्रोह को।
कुमाऊं का बारदोली सल्ट क्षेत्र को कहा जाता है और सल्ट का गादी कहा जाता है हरगोविंद पंत को और गढ़वाल का बारदोली कहा जाता है गुजड़ू क्षेत्र को। गुजड़ू, इसे भी आप जरूर से याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नगर रेल मार्ग से नहीं जुड़ा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चमोली। चमोली ये रेल मार्ग से नहीं जुड़ा है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं केसरी के नाम से प्रसिद्ध व्यक्ति कौन थे? तो ये थे आपके Badridutt Pandey, option number B. और गढ़वाल केसरी ये कहा जाता है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा को। और दक्षिण गढ़वाल का केसरी किसे कहा जाता है? तो यहीं पे आपका आंसर बदल जाता है। गढ़वाल का केसरी कहा जाता है अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा को और दक्षिण गढ़वाल का केसरी कहा जाता है केसर सिंह रावत को। और कुमाऊं केसरी ये तो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो बद्रीदत्त पांडे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय है? तो ये है आपका हरिद्वार में, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसी से संबंधित प्रश्न आपको याद रखना है, लोक सेवा आयोग की अधिसूचना कब जारी हुई थी? तो चौदह मार्च, चौदह मार्च 2001 को। और पंद्रह मई, पंद्रह मई 2001, याद रखिएगा पंद्रह मई 2001 को लोक सेवा आयोग का गठन हुआ था। और लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो एन पी नवानी आपको याद रखना है। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य अगर पूछा जाए तो सुधा पानी, सुधा रानी पांडे आपका आंसर होगा। पहली महिला सदस्य सुधा रानी पांडे और पहले अध्यक्ष एन पी नवानी आपको याद रखना है। और वर्तमान में कौन है इसे आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्यन जुयाल का संबंध किस खेल से? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। आर्यन जुयाल का संबंध है क्रिकेट से। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की प्रथम महिला पर्वतारोही का नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Bachendri Pal. Option number C बिल्कुल सही है, पहली महिला पर्वतारोही। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने गुमानी पंत को उत्तराखंड का सबसे प्राचीन कवि माना है? गुमानी पंत को सबसे प्राचीन कवि माना है, तो ये माना है सर जॉर्ज ग्रियर्सन ने। सर जॉर्ज ग्रियर्सन ने गुमानी पंत को उत्तराखंड का सबसे प्राचीन कवि माना है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उत्तराखंड में लोकसभा की कितनी सीटें हैं? तो ये है आपके पांच सीट। पांच सीट है लोकसभा की उत्तराखंड में, इसे आप जरूर से याद रखिएगा। और कौन कौन सी है? तो सबसे पहले याद रखिएगा टिहरी, टिहरी है, पौड़ी है और अल्मोड़ा है और आपका नैनीताल है, नैनीताल और हरिद्वार। तो इसे आप जरूर से याद रखिएगा। ये पांच जनपद आपके लोकसभा सीटों के लिए आरक्षित हैं उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैनीताल की खोज किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? नैनीताल की खोज किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? तो ये की थी पी बैरन ने 1841 में। इसे आप ज़रूर से याद रखिएगा। और सरोवर नगरी कहा जाता है नैनीताल को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉट डॉट ने काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की। काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना किसने की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंडित गोविंद बल्लभ पंत ने। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकता बिष्ट का संबंध किस खेल से है? एकता बिष्ट का संबंध है क्रिकेट से। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस स्थान से भागीरथी को गंगा के नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है देवप्रयाग से। समस्त तीर्थों का शिरोमणि और समग्र पापों का विनाशक देवप्रयाग को ही कहा जाता है। और यहीं पर अलकनंदा और भागीरथी का संगम होता है, जिसके बाद से गंगा नाम से आगे को बढ़ती है। तो इसे आप ज़रूर से याद रखिएगा। और रुद्रप्रयाग में होता है अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम। अलकनंदा मंदाकिनी का संगम होता है रुद्रप्रयाग में। और विष्णु प्रयाग में अलकनंदा और पश्चिमी धौली गंगा। पश्चिमी धौली गंगा का अन्य नाम है विष्णु गंगा। तो इसे आप ज़रूर से याद रखिएगा। इसी के अलावा कर्ण प्रयाग में दोस्तों अलकनंदा और पिंडर नदी का संगम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में दून किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है संरचनात्मक घाटियों को। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गढ़वाली बोली में चराचरी शब्द का प्रयोग किस क्षेत्र के लिए होता है? चराचरी शब्द का प्रयोग किस क्षेत्र के लिए होता है? तो ये होता है आपके नई जागृति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने करवाया था? बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किसने करवाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Daulat Rao Scindia ने। दौलत राव सिंधिया ने बद्रीनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था। और बद्रीनाथ मंदिर दोस्तों विशाल बद्री भी इसे कहा जाता है और यहाँ पर भगवान विष्णु की पूजा होती है। और बद्रीनाथ क्षेत्र को ही मुक्ति पर्दा कहा जाता है, मुक्ति पर्दा कहा जाता है, इसे आप ज़रूर से याद रखिएगा। और जो बद्रीनाथ मंदिर है समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर स्थित है? तो ये स्थित है तीन हजार एक सौ तैतीस। तो इसे आप ज़रूर से याद रखिएगा। और बद्रीनाथ मंदिर के लिए भूमिदान किस व्यक्ति ने दी थी? तो पद्मदेव, आपको याद रखना है। और बद्रीनाथ भगवान के जो रक्षक देवता है वो हैं आपके क्षेत्रपाल। और बद्रीनाथ मंदिर का पूर्ण निर्माण अजय पाल के समय हुआ था, ये भी आप जरूर से याद रखिएगा। नर नारायण नामक पर्वत श्रेणियों के बीच यह स्थित है और अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे जो जो मैंने अभी ये बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा द्वार के नाम से किस शहर को जाना जाता है? तो ये जाना जाता है हरिद्वार को। ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है आज का यहाँ पर, भक्त दर्शन ने किसकी तुलना रविंद्रनाथ टैगोर से की थी? तो ये की थी तारादत्त गैरोला। भक्त दर्शन ने तारादत्त गैरोला की तुलना की थी रविंद्रनाथ टैगोर से। तो ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के महत्वपूर्ण प्रश्न। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन रखें, साथ ही वीडियो को लाइक दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि वो भी अपनी तैयारी अच्छे से कर सके। तो जय हिंद, जय भारत।